नमस्कार। कुछ लोग इस दुनिया में ऐसे होते हैं ना कि उनकी पूरी जिंदगी तड़प तड़प के निकल जाती है, वो कभी खुश नहीं रहते, पल पल दुख रहते हैं, दुखी रहते हैं, न जाने उनको ऐसा क्या दुख सताता है। और पता है वो जल्दी भी मर भी जल्दी जाते हैं, ज्यादा लंबा नहीं जीते वो। ऐसे लोग कौन होते हैं? ऐसे लोग हो ना, ऐसी आदतें वाले होते हैं। उनकी आदतें ही ऐसी होती है ना कि बस वो पल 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 अंदर अपने आप को जलाते रहते हैं। उनके पास सब कुछ होता है फिर भी बस हाय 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 करते रहते हैं, न जाने क्यों, क्योंकि उनकी आदतें ही ऐसी। ऐसी आदतें वाले लोग हैं ना, खुद तो तड़पते ही हैं, खुद तो दुखी होते ही हैं, साथ में अपने परिवार को भी दुखी करते हैं। ऐसे लोग नालायक और निकम्मे होते हैं मेरी नजरों में। तो सब कुछ होते हुए भी दुखी रहते हैं और खुद को तड़पाते रहते हैं, खुद को शरीर को नुकसान कराते रहते हैं, साथ में अपने परिवार को भी नुकसान देंगे। वो तो ले रहे ले रहे, कोई बात नहीं। ऐसे लोग हैं ना, ऐसी आदतें वाले होते हैं। नंबर वन, स्वार्थी और लालची किस्म का व्यक्ति। जो इंसान स्वार्थी होता है, जो इंसान लालची होता है ना, वो जीवन भर दुखी रहता है, वो जीवन भर तड़पता रहता है। वो तो तड़पता ही है, साथ में अपने परिवार को भी दुखी करता है। लालची इंसान के पास सब कुछ हो, होगा, लेकिन जब किसी दूसरे की चीज देखेगा, अरे यार ये तो मेरे पास भी होनी चाहिए, अरे यार उसके पास वो चीज यार काश मेरे पास होती, वो अंदर ही अंदर दुखी होता है, अरे यार हम्म वो मेरे पास होती। ये लालची किस्म के व्यक्ति होते हैं। ये लालची किस्म के व्यक्ति है ना, वो कभी जीवन में सुखी नहीं रहते। वो पल पल तड़पते रहते हैं और दुखी होते रहते हैं। और जब वो दुखी रहते हैं पल पल और पल पल तड़पते रहते हैं ना, उनका शरीर वैसे ही हो जाता है और वो जल्दी इस दुनिया से चल जाता है। सेकंड, क्रोधी व्यक्ति। जो इंसान बहुत क्रोधी होता है ना, उसका गुस्सा अगर नाक पे बैठा रहता है ना जिस इंसान के, वो इंसान भी पल पल मतलब अपने शरीर को नुकसान ही देता रहता है। थोड़ी सी बात हुई गुस्सा हो जाएगा, हे तूने ऐसे कैसे क्यों किया, क्यों किया, बस अपने दिमाग में गुस्सा भर लेगा, अपने शरीर में बस टेंशन ही टेंशन ले लेगा और अपने शरीर का खून जला देगा एक छोटी सी बात के लिए। तो नुकसान किसका हो रहा है? दूसरे का थोड़ी हो रहा है, उसका खुद का हो रहा है और खुद का नुकसान कर रहा है।
खुद की हेल्थ को नुकसान कर रहा है, उसको पता ही नहीं चल रहा है। इसीलिए जो क्रोधी व्यक्ति होता है ना, वह भी मतलब डिस्टर्ब ही रहता है मेरी नज़रों में। जो पल पल क्रोध करता है ना, जिसका गुस्सा नाक पे बैठा रहता है ना, वो इंसान भी बहुत कम जीता है और हमेशा तड़पता रहता है और हमेशा अपने शरीर को नुकसान पहुंचाता है। हाँ, एक लिमिटेड क्रोध हो या एक किसी निश्चित कारण पे हो या कुछ कारण हो तो अलग बात है। आप तो हर छोटी छोटी बात पे तूने ऐसे कैसे कर दिया, मैं मैं ऐसा करूँगा, बस दिमाग में बस लोड का लोड पड़ लेते और पागलों जैसे हो जाते। तो ऐसे इंसान को तो जल्दी मरना ही है, ऐसे इंसान का तो शरीर का नुकसान होना ही है। थर्ड, अहंकारी व्यक्ति। जो व्यक्ति अहंकार से भरा हुआ होता है ना, ऐसे व्यक्ति देखना ज़्यादा समाज में घुले मिले नहीं रहते, बस वो अपनी दुनिया में रहते हैं, बस मैं हूँ जो हूँ जो मैं हूँ, मेरे बराबर कोई नहीं है, बस अंदर अहंकार रखते हैं, मिलनसार नहीं होते वो बस। और वो जो मिलनसार होते ही नहीं है, वो बस अकेले में बैठे रहते हैं और अंदर गुट गुट के मरते रहते हैं। इसलिए ज़्यादा अहंकार, हाँ ठीक है, आपको एक लिमिटेड तक का अपना स्वाभिमान होना चाहिए कि नहीं मेरा स्वाभिमान है। जब वो स्वाभिमान अहंकार में बदल जाए, आप हर चीज़ में नहीं मैं, तू मेरे से छोटा है, तू मेरे से पैसे कौन, हर चीज़ कौन, आपको स्टेटस का, गाड़ी का, बंगले का अहंकार आ जाएगा ना, फिर आप समझ लेना आप अपने शरीर का नुकसान करोगे, आप अपने परिवार का नुकसान करोगे और आप इस दुनिया से जल्दी चले जाओगे। इसलिए जीवन में अहंकार तो कभी मत करना। अहंकार किया नहीं, आपका पतन शुरू हुआ नहीं। अहंकार तो इस जीवन में कभी मत करना। फोर्थ, ईर्ष्या। जो व्यक्ति दूसरों से नफरत करता है, दूसरों से ईर्ष्या करता है, दूसरों से पल पल जलता रहता है ना, ऐसे इंसान भी कभी भी सुखी नहीं रहते हैं। वो भी पल पल तड़पते रहते हैं। पता है आपको, जैसे कि ईर्ष्या क्या होती है, जैसे कि उसके घर में भी सब कुछ है, लेकिन वो कुछ अच्छी चीज लाया और यार मन ही मन बस कहेगा नहीं, वो कहेगा अंदर ही अंदर चलता रहेगा बस, अरे यार इसके ये कैसे हो गया, ये कैसे कर रहा है यार, ये मजा नहीं आ रहा यार मुझे, यार ये तो बहुत ही गलत कर रहा है, ये इतना ऊपर कैसे बढ़ रहा है। अंदर ही अंदर इंसान जलता रहेगा और अंदर ही अंदर जलेगा और अंदर ही अंदर अपना खून जलाता रहेगा, अपने आप को कमजोर करता रहेगा। ऐसे इंसान खुद तो तड़पते हैं, साथ में परिवार को भी तड़पाते हैं और अपना शरीर का नाश कर देते हैं। ऐसे व्यक्ति से हमेशा ध्यान रखना कि ये चार आदतें वाले व्यक्ति है ना, एक तो बहुत कम जीते हैं, एक अपने परिवार का भी नुकसान करते हैं, दूसरा अपने शरीर का भी नुकसान करते हैं और हमेशा जिंदगी तड़प तड़प के गुजारते हैं। लालची और स्वार्थी व्यक्ति, अहंकारी व्यक्ति, क्रोधी व्यक्ति और ईर्ष्या करना वाले व्यक्ति, ये चार बुरी आदतें वाले व्यक्ति है ना, इस जीवन में, इस संसार में तड़प तड़प के जीते हैं और बहुत जल्दी मर जाते हैं।